हलो फ्रेंज विल्कम बेक टू माई चैनल तो आज हम बनाएंगे पोहा तो इससे बनाना स्टार्ट करते हैं तो इसके लिए पोहे को पानी में अच्छे से भिगो लें और उसका सारा पानी निकाल दें अब कड़ाई में तील डालेंगे इसमें थोड़ा सा राई डालेंगे और कटा हुआ हारा मिर्च साथ में ही हम इसमें कड़ी पत्ता डालेंगे और इसे अच्छे से फ्राय होने देंगे अब हम इसमें टामाटरेट करेंगे और इसे अच्छे से मिला लेंगे अब हम पोहे में मसाले डालेंगे लाल मिची पाउडर, खल्दी पाउडर और स्वाध अनुसार नमक डालेंगे और इसे अच्छे से मिला लेंगे हमारे टमाटर पक गए हैं अब हम पोहे को इसमें एड़ करेंगे और इसे अच्छे से मिला लेंगे इसे लगबग दो बनेट तक अच्छे से पकने देंगे हमारा फोहा तयार है आप इस पर सेव डाल कर और थोड़ा सा अनेयन डाल कर इसे अच्छे से सर्व कर सकते हैं आपको ये वीडियो कैसी लगी कमेट में जरुद बताएगा और प्लेश क्वार में जरुद आपको ये शीडियो कर देंगे